कोविट के बीच बर्ट्लू का खत्रा राजस्थान में हुई कई बेजुबानों की बार पांक जिलों में मचा हरकम वन्विभाग भी अलर्ट नया साल भी आ गया मगर कोरोना का कहर अभी थमा नहीं था के मुश्किले और जादा बढ़ती जा रही है दरसल कोविक के बीच अब बर्ट्लू ने भी दस्तक दे दी है जिससे खत्रा अबर्टा नजर आ रहा है क्यूंकि साल 2020 भी महामारी में ही गया और अब साल 2021 की शुरुआत में भी एक महामारी का खत्रा मढ़ राता हुआ नजर आ रहा है साल 2017 में भले ही देश बर्ट्लू मुक्त घोशित हो चुका हो लेकिन अब इस बर्ट्लू रेक बर्ट्लू से खत्रा बढ़ा दिया है लगातार हो रही कउओं की मौत राजस्तान के जोदपुर के बाद जालावार में भी बड़ी संक्य में कउओं की मौत का मामला सामने आया है जालावार में एवियन इन्फुलूज़ जो कि एक तरह का बर्ट्लू है से कउओं की मौत की पुश्टि के बाद राज्जि preach पॉल्ट रिफॉर्म का विजनस करने वालों में हर कंप मच गया है। जालावार जिला प्रशाशन ने राड़ी के बालाजी शेत्र में एक किलो मीटर शेत्र में कर्फू लगा दिया था। बालाजी शेत्र में ही 25 दिसंबर से लगातार कंगों की मौत हो रही है। यहां 100 से जादा कंगों की मौत हो चुकी है जबके बड़ी संक्या में कोवे बिमार है। फिलहाल प्रशाशन ने यह नहीं बताया कि कितने कंगों की मौत अब तक हुई है। जोदपूर से आया पहला मामला राज़े में सबसे पहले जोदपूर में कउओं की मौत का मामला सामनी आया था शहर में राजीव गांडे पुलिस थाने के पास स्थेत भोमिया की थान पर करीब एक हपते से रोज कवे मृतक मिल रहे हैं मंगलवार को 32 और गुदवार को 15 अकवे मृतक पाय के मामला सुख्यों में आने के बाद पशुबालन विभागने कवों के सैपल भोपाल भेजे जोदपूर के कुछ विशेश अग्यों ने शुरुआत में अश्यंका जताईक थी कि रानिकेत नाम की बिमारी से कवों की मौत हो रही है अब जहला वार में एवियन इंफ्लूंजा की पुष्टी के बाद चिंता बढ़ गई है इंसानों को भी खत्रा एवियन इंफ्लूंजा एक तरह का बड़ फ्यू होता है यह वायरस जने तब बिमारी है जो एक पक्षी से दूसरे पक्षी तक तेजी से पैलती है इस से अधिकांच पक्षी की मौत होती है पक्षी से यह बिमारी मनुष्य में भी फैल सकती है इसले इसमें एवियन इंफ्लूंजा एक्चन प्लैन 2015 के तहट की कारवाई की जाती है एक संक्रमक बिमारी है जो पालतो और जंगली पक्षी की कई प्रजातियों को प्रभाव कर सकता है जब ये इंसान को संक्रमित करता है तो इसे इंफ्लूंजात कहा जाता है बड़्पियों मुक्त घोशित है देश देश में पहली बार 2006 में महराष्ट में 28 स्थान और गुजरात में एक स्थान पर ये बिमारी फैली थी इस दोरान करीब 10 लाग पक्षियों को मारा गया था और करीब 2.7 करोड रुपै का मुआफ़जा दिया गया था देश में अब तक 49 बार अलग अलग राज्यों में ये बिमारी पहली है क्टोबर 2016 और फरवरी 2017 के दौरान देश के नौराज्यों और केंदर शासे त्रदेशों में बर्ट्प्यू की पुष्टी हुई इसके बाद 6 जुन 2017 में भारत के क्रिश्मंत्राले ने एबियन इंफ्लोजा H5N8 और H5N1 से मुक्तगोशित कर दिया था और इसकी सोचना भी विश्व पश्यो स्वास्त संगजण को दी गई थी आपको बता दे के आखरी बार करनाटक भी धर जी ले के हुमनाबाद में बर्ट्प्लू सामने आया था इसे फैलने से रोखने के लिए किलोमीटर की परिधी में आने वाले इलाकों में पक्षियों को मारने और साफ सफाई का काम किया गया इसके बार देश में भी कहीं से इसकी सूचना नहीं मिली ब्यूरल पोर्ट पंचाब के स्टिक्रूप